विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर गोरखपुर की नन्ही पत्रकार आधित्री सिंह ने गोरखपुर यातायात पुलिस को गमले में लगे पौधा भेंट की वहाँ पर उपस्थित पुलिस अधिकारियों ने कहा कि अगर प्रत्येक व्यक्ति एक पौधा भी लगाता है तो हम पर्यावरण को होने वाले नुकसान से बचा सकते हैं साथ ही साथ आधित्री की उज्ज्वल भविश्य की कामना भी की आज आप पर्यावरण दिवस के बारे में क्या कहना साएंगे देखिए आज पांट जून है हम लोग पर्यावरण दिवस हरसल मनाते हैं तो ये दिवस के रूप में नहीं है आपने जो पौधा दिया है एक जिंदगी के बराबर है तो परिवाशन दिवस की रूप में हम लोग मनाते हैं कि इस दिन एक तरह से बरसाद की समय शुरू होता है अब तो नहीं शुरू हो रहा है, लगिन पहले जब जिस समय बना उसमें बरसादा जाता था पॉधे को लगाया जाता था तो अधिक सदिक पॉधे लग जाते थे और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि आयदीन मतलब शहर में या गाउं में टेप्रेशर बढ़ते जा रहा है उसके लिए प्रति ब्यक्ति को पॉधे लगाने के जुरूत हो और आप जैसे जब बच्चे कि इस काजप्रम में जब भाग ले रहे हैं तो आपसे जो बड़े लोग है उनको एक सीख मिलेगी कि हम अधिक सदिक पॉधे को लगाएगा मेरा नाम अधित्री सिंग्य है मैं कप्षा चार की छात्रा हूँ मैं शिवालिक पब्रिक स्कूल में पढ़ती हूँ इसके अलावा हम ड्राइंग और भी बहुत चीज़े है वाँ हमारा याताया तुलिस और हमारे सबने आपको बहुत बनाई दिये और अपने आप जीवन में आप उप्जवल जीवन हुआ का आप नई चाहिए चूओ और आप ऐसा काम करो ऐसा काम करो कि मिशाल बनो जैसे अब बहुत चाहिए तो पूरे दुनिया को समाज को देश को एक आप मैसेज दो आप पत्रकार बना तो वह वाली बना जिंदिगी और मौत का सवाल और तभी आप सही को सही गलस को गलस करना ठीक है ये हम लोग आप से उमिद करते हैं और उमिद करते हैं कि हम आप पुलिस गोरपुर यादा है आप पुलिस को जब कभी जरूद पड़ेगी तो हम लोग आपका सहयोग लेगे तो आप उमिद्वों को सहयोग करेंगी पर्यावाड जिवस पर गोरपुर के आप पुलिस आपको बहुत सारी दुआ हैं बहुत सारी मंगल काम नहें आपको दांस करती भिस्ट्वां कर गद्वांट धरनिवार